पूरा रूटीन मैं आप लोग के साथ पूजा हो चुकी है एक बार मैं जो है पने बच्चों के लिए थोड़ा कुछ बना देती है फिर उसके बाद त्यारी करते हैं किचन को साथ सुत्रा कर लेते हैं तो आए चले वीडियो को सुरू करते हैं क्या कुछ कैसे मैंने सुबह से क्या किया क्या नहीं किया प्लीज है या थे हमारे चैनल के सब्सक्राइब जरूर कर लें वीडियो अच्छी लिखती है तो प्यारा सा लाइक करना कता ही न भूलें तो आए चलते हैं सीधा अपने कीचन में आज हम आप लोग के साथ अपना मौर्णी रूटीन से एर कर रहे हैं उम्मिद करते हैं वीडियो जरूर परसंद आएगी तो यह देखिए कैसे मतलब देखिए चमक धमक और प्रोफेशनल चीजे दिखाना मेरे बस की तो बात नहीं है मैं एक हाउस वाइफ हूं और वह भी गाउं से बिलोन करती हूं इसकी वज़े से सब कुछ परफेक्ट नहीं रहता है हमारा तो सुब चार रोटी फिर आटा लगाए अच्छे से आटा भी नहीं लगाए हैं कम्प्लिट तरीके से तो तिन चार रोटी अच्छी खराब लोगी बनी बना दियें बाउखाने के लिए पीता जी की चाय बनके तयार है बापी सब ने चाय पीया हुआ है और यहां पर थोड़ा सा आलग करके इसको रखा है हमने फ्राइ करने के लिए यह है मुली मुली की सबजी बनाएंगे पत्य की इसके बाद वहां पर देखें गोभी थोड़ी सी कटी रखी है गोभी आलो की सबजी बनाना है तो सब कुछ बैक कैमरे से ही दिखाएंगे क्योंकि इधर बच्चे आते हैं तो बस चलिए फिर बने रहेगा हमारे साथ सुबह से साम तक का जो भी होगा चार बज़े तक का रूटीन जरूर सेयर करेंगे आप लोगों के साथ वीडियो कैशी लगती है बताइएगा जरूर और एक प्यारा सा लाइक और जो भी भाइब है निव आते हो चैनल पर स कि आपका सब्सक्राइब और लाइक और वाच्छा हमारे लिए हमारी मेहनत का फल होता है उम्मिद करते हैं कि आप सब हमें जरूर समझेंगे और अपना सहयोग और प्यार बना के रखेंगे फिर इन सब को तयार कर लेते हैं सबजी वगारा तो मिलते हैं आप लोगों से थ मेरी मजबूरियों को तूने नहीं जाना मेरी मजबूरियों को तूने नहीं जाना एक्रिष्णि गोविन्द माधव मुरारी एनात नारा एनवाशुदेवा पूला नहीं है ने जिसको भी एड़ कर देते बहुत प्रजरूरी था पर फूला नहीं है यहां पर हमारा चावल जो है फ्राई हो चुपा है बाखी सारा काम ऐसे ही अब चलने सब्जी वगर काटेंगे फिर इसके बाद बनाएंगे दो सब्जी बनाना हैं, दाल नहीं बनाएंगे दो पार ख्टी खाने में मिलते है आप बहुसी तोडी देर में तो अब आप देख सकते हैं कि अहां पर हमारी सब्जी तैयार हो चुक है कट के धो के मैंने रख लिया है सबजी को जो है और यहां पर तड़का भी मैंने काट के रख लिया हुआ है इसके बाद देखिए हमारे दोनों कढ़ाई गरम हो रही है और कढ़ाई में हमने तेल रखा हुआ है गरम करने के लिए तो दोनों कढ़ाई में सबजी फटा-फट से भू बाकी का जो आप देख रहे हैं राजी स्पैकिट मसाला एड़ करेंगे तो जो कि उनको जो है नहीं पसंद है मैं फीस के ही मिलाती हूं हर बार ऐसा है लेकिन यह दो सब्जी है तो फिर उनको दिक्कत नहीं होगी खाने में इसकी वज़ा से तो बस चलिए फटा-फटा के रहा है दीरे-दीरे यह भी तेल हमारा गरम हो चुका है तो इसमें जो है इससे पहले एड़ कर देते हैं प्याज दोनों हम चलाते रहेंगे साथ में हमको बनाना है बहुत मतलब काफी जेव लग रहे हैं ताइम बहुत ज़्यादा हो गया है यहां पर लखन हलका हो गया है और हम मिल्ची आइड़ कर देते हैं यहां पर हमारा तड़का हो चुका है और आप हम जो है सब्जी को इसमें अच्छे से तो देखिए मॉर्निं का रुटेन ही सेयर कर रहे हैं रेसिपी का कोई मतलब नहीं है फिलाल के जो कि भी बना रहे हैं मॉर्निं रुटेन है तो सेयर ही कर देंगे यहां पर हम इसमें नमक डालके इसे ठंक देंगे धीमें आज पर पकने के लिए कि अब यहां पर दिखें मार ठड़का हो चुका है दो है इसी में इसी में देखिए जो सोया बीन है अगर ज्यादा होता मतलब इससोय बीन की सबजी रेसिपी करेंगे तो इसमें सोटे में बहुन देते हैं आप देख सकते हैं भूझने के बाद थोड़ा कुछ आलग तरी यहां पर देखिए मूली की सबजी एकदम कलके हाफ हो गई है विसको फकने देंगे उस टाइम तक और यहां पर देखिए हमारा मासाला और टमाटर बढ़ियां से फक चुका है यहां इसमें हमारा अलू और वो भी एट कर देते हैं कर देता कहेंगा कि यहां पर हमारी सब्जीकदम कंप्लीट तयार है हम नमकाइट कर देते हैं इसमें और इसके वासे ढग देंगे पकने के लिए यह रहा हमारा चावल जोकी में बना यह सुगा का बर्तन रखा हुआ है अब हमें इसको धोएंगे बच्चे हैं नहीं गर पर नहीं तो बिट्य है अगर चुप्टी का टाइम होता तो दो लेती है बर्तन धो पी फिर दूसरा काम देखते हैं वान यहां पर हमने बर्तन धो लिया है और देखिए सब कुछ साबसुत्रा कर दिया है और मारा खाना भी लगवग बन गया है आप देख सकते हैं यहां पर हमारी मूली की पटापट से मैंने दे दिया उपानाखा के जा रहे हैं लंभुआ यहां पर चावल यह भी सीटी आ रही है और यह देखिए रोटी कंप्लीट बन गई है और हमारी जो मसालेवारी सब्जी है वो भी बन गई है तो सारा तक कुछ यह यह मॉर्निंग का रूटीन इसी तरीके स अपने मतलग फॉलो बढ़ते हैं डेली कुछ ना कुछ अलग तरीके से रहता है उम्मिद करते हैं कि हमारी वीडियो आप सब को जरूर पसंद आई होगी वीडियो पसंद आजा तो प्यारा साल लाइक और चैनल के जो ही भाई भान नहीं आते हैं चैनल सस्क्राइब बिलक किचन का बाहर का सब कुछ कैसे क्या मैं मैंनेज करती हूं और कितना ज्यादा भाग दवरी हमारी जिन्दगी रहती है कितनी मेहनत मैं करती हूं और मेरी मेहनत का फल आप लोगों का प्यारा सा इक लाइक और सस्क्राइब है मेरी वीडियो को वाच करें मुझे सहयोग करें आप लोगों से यहीं उम्मीद करती हूँ और मैंने जैसा कुछ भी जो कुछ सेयर किया आप आप केमरे से सब कुछ दिखाया है आप लोगों को उम्मीद करते हैं सब कुछ आप सब को पसंद आएगा वीडियो पसंद आजाए तो लाइक सेयर करना जो भाई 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 चैनल पर नए आदिख चैनल को सस्क्राइब कर लेना और आप जिस भी तरह की वीडियो देखना चाहते हैं तो प्लीज आप में कमेंट करके बता सकते हैं ताकि मैं उस तरीके की वीडियो लाँग जिससे आप की हिल्फो और हमारी भी मैं तो तरह तरह की जानकारिया भी यहाँ पर सेयर करते रहती हूँ तो जदि यह फिर मिलते हैं आप लोगों से नेक्ट वीडियो में तब तक के लिए वाई उमीद करते हैं कि आप सब मारा साथ चरूर देंगे प्लीज यारे एक प्यारा सा लाइक और मेरे चैनल के सब्सक्राइब करना करता ही ना भूलें क्योंकि वो हमारी मेहनत का फ़ल होता है और आप लोग जो की वीडियो को देखते हो इससे हमें काफी खुसी मिलती है तो चलिए बाइ मिलती हिनिफ टाइम आप लोगों से ऐसे ही किसी प्यारे व्लाग या किसी अच्छे जानगारी के साथ तब तक के लिए बाइ